Corona virus vaccine के प्रोडक्शन के लिए जरूरी कच्चे माल के एक्सपोर्ट से अमेरिका ने रोक हटा ली है। अमेरिका ने साझेदार देशों की लिस्ट में भी भारत को एक खास जगह दी है जिन्हें वो वैक्सीन सप्लाई करेगा। जान लें कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो BAIDEN ने ग्लोबल एलोकेशन प्लान लॉन्च किया है। इस प्लान के तहत अमेरिका दुनिया भर के देशों को कोरोना वैक्सीन की ढाई करोड़ डोज सप्लाई करेगा और भारत को भी इसका एक बड़ा हिस्सा मिलेगा। अमेरिका के रुख में बदलाव इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि उसने कुछ महीनों से वैक्सीन के कच्चे माल के एक्सपोर्ट पर रोक लगा रखी थी। अमेरिका में मौजूद भारत के राजदूत तरनजीत सिंह संधू ने गुरुवार को यह जानकारी दी। इससे पहले अमेरिका ने डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट लागू कर दिया था। इसकी वजह से जरूरी चीज़ों की सप्लाई में अमेरिका को प्रायोरिटी देना जरूरी था। इससे पहले भारत ने अमेरिका से वैक्सीन के कच्चे माल के निर्यात से रोक हटाने की अपील की थी। हालांकि अमेरिका के राष्ट्रपति जो BAIDEN कह चुके हैं कि भारत मुश्किल समय में हमारे साथ खड़ा था, हम भी भारत के साथ खड़े रहेंगे। इस रोक के हटने के बाद से वैक्सीन निर्माता कंपनियों ने राहत की सांस ली है। तरनजीत सिंह संधू ने बताया कि अमेरिका के वैश्विक आवंटन प्लान से भारत को फायदा होगा। अमेरिका के इस प्लान के तहत भारत को बड़ी संख्या में वैक्सीन मिल सकती है। अमेरिका भारत सहित महामारी से प्रभावित सबसे कमजोर देशों की जरूरतों को पूरा करने के लिए वैश्विक स्तर पर ढाई करोड़ वैक्सीन डोज की पहली किस्त बांटने के लिए तैयार है।